केरल के थिरुवनन पुरम में स्थित पदमनाग पगवान के मंदीर और उसके खजाने के बारे में तो हर कोई जानता है। उस अंचुए पहलू के बारे में जो शायद आप न जानते हो। 31 जुलाई 2000 क्या रखो हाईकॉट ने ये हुकम दिया कि पदमनाग मंदीर के गर्ब ग्रुह के द्वारों को खोल दिया जाए। खजाने का आकलन और मुल्य दै किया जाए और उसके धनकोस को सरकार अपने नियंतरण में ले ले। तो यहाँ पर सवाल ये आता है कि आखिर सद्योपुरा ने इस खजाने की बात हाईकॉट तक कैसे पहुची। तो हुआ यू की टीपी सुंदर राज जो इंडियन इंटेलिजेंस ब्यूरो के भुतपूर अधिकारी थे और इस मंदीर के एक भक्त भी। उन्होंने मंदीर पर राज परिवार के अथिकार को खंडन करने की याचिका हाई कोट में दाखिल की थी। यहां पर राज परीवार मतलब तृवण कोट के राजवनसज माहराज उतरुत्तम मारतडवर्मा जिन्हें बले माहराज कहा जाता हो और अपने पुरवजों के कारण वहां का राजा माना जाता हो। लेकिन राजा और महराज के नाम पर उनके पास कुछ भी नहीं था। उनके आवास को महल तो कहा जाता है लेकिन वो छोटे से आवास या निवस्थान या एक टेनामेंट टाइप गर से बढ़कर ज्यादा कुछ भी नहीं है। उत्तरुत्तम मार्तर वर्मा ने अपने जीवन के पिछले साल भी आर्थिक कठिनाईयों में बिताए है। चब से पहले जानते हैं कि आखिर खजानत था कितना। हाइकोट ने जब आदिस दिया तो खजाने का पहला द्वार खोला गया। दरवाजा बहुत ही पुराना था। जब इसको खोला गया तो अंदर बहुत ही धूल जमा हुई थी। और अंदेरे के साथ दूशित हवा भी थी जिसको पहले ऑक्सिजन युक्त हवा के मात्यम से शुद्ध किया गया और वहाँ पर रोश्नी की गई इस खंड को लगबग 150 साल पहले खोला गया था जिसमें कुछ जरूरी सामान को रखकर कुछ ही मिनिटों में बंद कर दिया था अब इतने सालों बाद जब उसे खोला तब स्वाटच के सोने का जो भंडार मिला वो देखकर सब दंग रहे गए इस पहले ही खंड में स्वर्ण के कई सारे आभुसन, स्वर्ण मोहरे और प्योर सोने से बने वस्तर भंडार थे वहाँ पर साथ फीट लंबा एक सोने का नेकलिस भी था कई बड़ी बोरियों में तो सिर्फ हीरे भरे हुए थे कई सारे सोने के बरतन और रतन चड़ित हीरा मोती के आभुशन वहाँ पे एक बड़े भंडार के रूप में मौझूद थे सोना, रतन और हीरे से बने बड़े-बड़े मुगट, सोने की मूर्टिया और सोने से बने तांदूर भी वहाँ पर मौझूद थे निरिक्षकों ने इस सारी चीजों का वजन किया तो पाया कि इसका वजन एक मैट्रिक टर्न से कम नहीं था इतनी सारी चीजों की घंड़ना उसका रेकोर्ड और दस्तावेज बनाने में महिनों तक का समय निकल जाए ये परिस्ती थी और उसके मुल्य का आकलन लगाना तो उससे भी बड़ी समस्या थी फिर भी कुछ हद तक गोल्ड की कीमत के साथ उसका आकलन करके उसका मुल्यांकन किया गया तब खजाने की कीमत का जो आकड़ा सामने आया वो था लगबग 1,20,000 करोड ये आकड़ा सिर्फ खजाने के गोल्ड की वेल्यू थी लेकिन जैसा के हम सब जानते है पूराने और एंटिक चीजों की वेल्यू उसकी धातू की किमत से नहीं तै की जाती लेकिन वो जीस कितनी पुरानी है और कितनी फैमस है उसके आधार पर उसकी किमत तै होती है यहाँ पर प्रथम द्वार से मिले खाजाने की किमत अगर एंटिक वैल्द के मुल्यानकन से की जाए तो उसका आकड़ा हमारी सोच से भी परे होगा और यह किमत तो सिर्फ एक खंड के खाजाने की ही थी बाकी और छे दर्वाजे अभी बाकी थे इतनी बड़ी संपदाक के बारे में जानने के बात एक प्रस्ना आपके मन में जरूर उठा होगा दोस्तों कि इतना सारा धन पदमनाब मंदिर में आखिर आया कैसे बात की खाल तक जाने के लिए हमें थोड़ा इतिहास खंगालना होगा दोस्तों बात है कुछ सदियों पहले की जब दक्सिन भारत में चोरा, पांडिया तथा चेरा इन तीन मुख्य सामराज्यों की त्रिटी थी लेकिन एक महत्वकांग सी राजा ठाकुर मारतडवर्मा ने 1719 में अपने आसपास के राज्य को जित कर एक बड़े राज्य का गठन किया नाम था त्रावन कोर हमने इस डोक्यूमेंटरी की सुरुआत में जिस मारतडवर्मा की बात की थी वो थे उत्तरोत्तम मारतडवर्मा जो ठाकुर मारतडवर्मा के तेर में वनसज और उनके स्थापित किये हुए राज्य त्रावन कोर के तेर में वारिस थे जबकि ठाकुर मारतडवर्मा त्रावन कोर सामराज्य के स्थापक और उसके पहले राजा थे अब ठाकुर मातर वर्मा भगवान पदमनाप या यू कहिए के भगवान विष्णु के बहुत बड़े भक्त थे वो अपनी हर विजय का कारण और उनके पास जो कुछ भी है उसका असलिस रे कुल देवता विष्णु को देते थे उस समय इस विष्णु भक्त ने एक बड़ा निर्णे लिया उन्होंने ये जाहिर किया कि उनके पास जो कुछ भी संपती है वो कुल देवता पदमनाप के चरनों में अरपन करते है सिर्फ इतना ही नहीं उनका राज्य, राज्य की हर संपदा और अब तक जीती हुई हर एक वस्तु उन्होंने अपने कुल देवता को समर्पित कर दी और अपने आपको बगवान पदमनाप का दास घोशित कर दिया यहाँ पर याद रहे दोस्तों, दास और शेवक दो सब्द में बड़ा अंतर है शेवक वो होता है जो किसी फल या पुरसकार की आशा में सेवा या चाकरी करता है और वो कभी भी अपने मालिक को छोड़ के जा सकता है लेकिन दास वो होता है जो किसी भी फल या पूरसकार की आशा कीए बिना अपने मालिक के प्रती सर्वता समर्पित रहता है यहाँ पर महाराज वर्मा ने अपने आप को कूल देवता को समर्पित कर दिया था इसलिए जाहिर सी बात है कि वो अपने राज्य त्रावन कोर के अब राजा नहीं बलकि एक दास और रक्सक है और उन्होंने ये प्रन लिया कि उनकी आने वाली हर पेड़ी इस राज्य के रक्सक और भगवान पदमनाप के दास बनकर अपना जीवन व्यतित करेगी और यही ह हुआ धोस्तों ठाकूर मार्तर् वर्मा और उनके बाद आने वाले तेरा के तेरा राजाओं ने अपने जीवन से जो भी पाया वो इस मंदीर के गर्ब ग्रुव में इकठा करते गए उसके बाद कई और छोटे बड़े राज्य और राजाओं ने अपने राज्य को त्रावन कोड में विलीन कर दिया लेकिन त्रावन कोड के रक्सक या यू कहिए कि दास होने के नाती मारतर वर्मा ने उ अपनी वस्तू या पुरसकार में आई वस्तू या राज्य के द्वारा किसी राज्य से जीती हुई वस्तूओं को अपनी खुद की जागिरी न मानते हुए एक-एक कर मंदीर को भेट चड़ाते रहे और इस तरह सालों के इत्यास का धन दीरे-दीरे करके पदमनाब मंदी आज इतनी बड़ी मात्रा में इकठा हुआ है जिसका आज तक किसी भी राजा ने खुद के लिए उपयोग नहीं किया इस परम भक्तिवात का आज के भौतिक और आतोनिक समाद के साथ कोई भी मेल नहीं खाता लेकिन सच तो ये है कि त्रावन कोट के पहले राजा से लेकर अब तक हुए सभी राजाओं ने अपने पुर्वजों की परमपरा को निपाया और अपना समस्त जीवन त्रावन कोट के दास और रक्षक बनकर व्यतित किया अब सवाल आता है कि तो फिर आखिर ये धन किसका आखिर इतनी बड़ी संपदा का मालिक कौन है इस खजाने की चर्चा के विशय पर भारत के कई लोगों ने कहा कि खजाना सरकार को सौब देना चाहिए कुछ बुद्धी जीवियों ने ये भी कहा कि खजाने को जरूरत मंदों के साथ बाठ देना चाहिए कुछ लोगों का कहना है कि खजाने को जहां है वही पर होना चाहिए लोगों ने अपने अपने हिसाब से अपने अपने अनुमान को प्रकट किया लेकिन चलिए यहाँ पर हम समाजिक नियमों और धोरनों से तथा कानूनी तोर से ये जानने की कोशिश करते है कि खजाने का असली हकदार कौन कानूनी तोर पर 1888 में इंडियन ट्रेजर ट्रो एक्ट का गठन किया गया था इस एक्ट के मुताबित अगर कोई खजाना अनायास ही बाइ एक्सिडन किसी को मिल जाता है और उस खजाने के लिए कोई प्रयोजन या हेतु पुर्वक के कोई शंसोदन नहीं किये गए तो उस आकस्पिक दोर पर मिले हुए खजाने में से 50 प्रतिशक हिस्सा सरकार का हो जाता है और 50% उसे मिलता है जिससे वो खजाना मिला था लेकिन यहाँ पर ध्यान रहे कि पदमनाब मंदिर में मौजुद खजाना किसी को अकस्मात से नहीं मिला है वो खजाना हमेशा से वहाँ पर मौजुद था जब कौट ने आदेस दिया तब वो लोगों के सामने आया इसलिए काइदे से वो खजाना केंदर सरकर का भी नहीं होता और राज्य सरकर का भी नहीं तो फिर आखिर उसका मालिक कौन यहाँ पर स्पष्ट रूप से कह दो के राजगराने की और वर्तमान महराज की मालिक्यत इस खजाने पर बिलकुल नहीं होती क्योंकि आगे किसी भी राज़ा ने इस खजाने पर अपना दावा नहीं किया था और वो खुदी सराज्य के दास बन कर रहे थे वर्तमान में कौर्ट ने जब आखिरी राजा राम बर्मा से उनकी मिलकत की वसीयत मागी तो महराज ने खजाने की या मंदिर की किसी भी चीज का उसमें जिक्र नहीं किया था अब इस परिस्थिति में खजाने का अइतिहासिक महत्व देखते हुए उस पर एक ही कानून लागू पड़ता है जिसे एंटिक एंट्रेजर एक्ट कहा जाता है भारत की अइतिहासिक और पुरानी चीजों के लिए ये एक्ट बनाया गया था जिसके अनूसार भारत की अइतिहासिक दरोहर या कोई प्राचिन संपती हो वो इंडियन एंटिक एंट्रेजर एक्ट में आता है उसके अनुसार भारत सरकार का ये फर्ज है कि देश में उस चीज़ की हिफाज़त हो और किसी भी हालात में उस वस्तु को भारत की सिमाओं से बाहर नहीं जाने दिया जाए ऐसी कई एंटिक चीज़े हैं जो भारत देश की अपनी जागिर है तो फिर से अगर ये प्रशन उठे कि आखिर खजाना किसका तो एक तो ये है कि खजाना किसी का ना होकर स्वयम उसे आज तक संबालते आए पडबनाब मनिर का ही हुआ और दूसरा उसका अईतिहासिक महत्व देखते हुए खजाना भारत की धरोहरों में से एक है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही अगर इस विशे में आपके कोई सुजाव या प्रशन हो तो हमें जरूर कॉमेंट करे और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो हमें प्लीज सब्सक्राइब करे और दो नॉलेज के विवर को मैं बहुत ही अभिनांदन देना चाहता हूँ उनके सहकार के लिए आगे ऐसे ही हेल्दी नॉलेज के साथ फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए खुश रहिए टेक केर